दोस्तों, इलॉन मस्क को कोन नहीं जानता, पूरी दुनिया के लिए एक ऐसे इंस्पिरेशन बने बैठे हैं, आज इनके जैसा हर कोई बनना चाहता है, इलॉन मस्क जैसे दुनिया में बहुत कम ही लोग हैं, मतलब नहीं के बराबर है, लेकिन आप इनकी लाइफ से एंस्प हो सकता है, दोस्तों दरसल एलॉन मस्क अपने जीवन में कुछ ऐसे रूल फॉलो करते हैं, जिसके बारे में वह हमेशा बात भी करते हैं, आज हम सब वही रूल्स के बारे में बात करेंगे, जिससे आपको भी जिवन में सफलता प्राप्त करने में मदद जरूर मिलेगी, दोस्तों इसमें सबसे पहला रूल है, have a strong why, यानि कोई भी कार्य करने का मजबूत कारण, दोस्तों एलॉन मस्क ने एक इंटर्व्यू के दौरान कहा है कि, अगर व्यक्ति को सफल होना है, अपने क्षेत्र में बड़ी काम्याभी चाहिए, तो उसके पीछे का why clear होना चाह आपको कोई भी कार्य क्यों करना है, उसका एक मजबूत कारण होना चाहिए, अगर आपको अपने कार्य करने का why मजबूत हो गया है, तो आपको दुनिया की कोई भी मुश्किल, आपको अपनी मंजिल हासिल करने से नहीं रोक सकती हैं, अपने कार्य के पीछे का why मजबूत होने पर आप उस कार्य में आसानी से जीत हासिल कर सकते हैं वैसे तो कहा जाता है कि कोई जिद्धी व्यक्ति कोई कार्य करने की ठान लेता है तो उसे करके दिखाता है लेकिन जिस व्यक्ति का उस कार्य के पीछे का कारण मजबूत नहीं है तो उसे वह व्यक्ति नहीं कर सकता है इसमें second rule है don't fear failure यानि असफलता से डरो मत दोस्तों alone must कहते हैं कि अगर आप कोई कार्य कर रहे हैं और आपको उस कार्य में असफल होने का डर रहता है तो आपको निश्चित असफलता ही मिलती हैं क्योंकि कि आप डर के साथ कोई भी कार्य सही तरीके से नहीं कर पाते हैं उसमें आप अपना पूरा focus नहीं लगाते हैं क्योंकि आपका आधा focus तो असफलता के डर पर चला जाता है alone must कहते हैं कि जब मैं rocket में तीन बार फैल हो गया और चौती बार अपना सब कुछ दाँ पर लगाने के बाद भी मुझे तनिक भी डर नहीं था क्योंकि मुझे पूरा विश्वास था कि मैं सफल हो जाऊंगा इसलिए हर व्यक्ति को अपने जीवन से असफलता के डर को हमेशा हमेशा के लिए मिटा देना चाहिए और कोई भी कार्य बिना किसी डर के करना चाहिए इससे आप अपना क्वालिटी टाइम दे पाएंगे दोस्तों भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कर्म करते जाओ फाल की चिंता मत करो अर्थात जो व्यक्ति पूरे मन और लगन से बिना किसी डर के अपना कार्य करते हैं तो उसे सफलता मिलना ते है और इसमें थर्ड रूल है Make sacrifices यानि त्याग करो दोस्तों कभी कभी कुछ बड़ा करने के लिए आपको बहुत कुछ का त्याग भी करना होता है Elon Musk कहते हैं कि जीवन में कहीं सारे ऐसे मोडाएंगे जब आपको कहीं चीजों का त्याग करना पड़ेगा और आपको करना चाहिए क्योंकि जीवन में त्याग करना जरूरी है यहां से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है Elon Musk ने रॉकेट बनाने के लिए रिस्क यानि रिस्क लेना चाहिए Elon Musk कहते हैं कि जब वह रॉकेट को लॉंच कर रहे थे और लगातार तीन बार असफल होने के बाद भी उन्होंने चौती बार लॉंच करने का रिस्क लिया और वह उस कार्या में सफल रही दोस्तों अगर देखा जाए तो और इसके बिना सफलता नहीं मिलती है जितनी बड़ी रिस्क होगी सफलता भी उतनी ही बड़ी होंगी और पांच्वा रूल है Ask the right questions यानि अपने आप से सवाल कीजिए Elon Musk कहते हैं कि बड़ी सफलता के लिए अपने आप से सवाल पूछते रहना चाहिए मैं क्या कर रहा हूँ मैं सही तरह से कर रहा हूँ या नहीं मैं अपने क्षेत्र में और बहतर कैसे कर सकता हूँ जब आप ऐसे सवाल करते हैं तो आपको बहुत जवाब मिलते हैं जिससे आप अपने कार्य को कहीं गुना बहतर कर सकते हैं। अक्सर वहीं लोग जीवन में बड़ी सफलता हासिल करते हैं, जो अपने आप से रोज सवाल करते हैं, और लोगों से फीदबेक लेते रहते हैं। अपने आप से सवाल करना, बुद्धिमान व्यक्ती का काम होता है। नूर्फ व्यक्ती को यहीं पता नहीं होता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, क्योंकि वह कभी भी खुद से क्वेस्चन नहीं करता है। और इसमें छठा रूल हैं। सूपर हार्ड वर्क करना, एलोन मस्क कहते हैं कि भले ही व्यक्ती कितना ही बुद्धिमान हो, अगर वह हार्ड वर्क नहीं करता है, तो वह कभी सफल नहीं हो सकता है। हार्ड वर्क ही सफलता की कुंजी है। एलोन मस्क खुद 15 गंटे 7 दिन काम करते हैं, और वह भी smart तरीके से hard work करते हैं, उसी को super hard work कहा जाता है, alone must कहते हैं कि कोई भी कार्य स्मार्ट तरीके से करो, लेकिन उसमें भी hard work करो, तब ही आप average लोगों से अधिक मूल्यवान और सफल बन पाएंगे, और सात्वा rules है, innovate fast enough, कोई भी कार्य करो, या नया कार्य करो, उसमे बाकी लोगों से आगे तब ही निकल पाएंगे जब आप फास्टर था तेजी से कोई कारिय करते हैं और यह इसी बात का सबूत है कि एलोन मस्क ने रॉकेट बनाने का काम बहुत ही कम समय में करके दिखाया है और उसमें सफलता भी हासिल की है एलोन मस्क लोगों को मंगल ग्र आने में मदद करता है और आठवा रूल्स हैं बिलीव यानि अपने कारिया और अपने आप पर विश्वास रखें दोस्तों विश्वास ही है जो आपको किसी भी परिस्थिती का सामना करने के लिए खड़ा रखता है एलोन मस्क कहते हैं कि जब लगातार तीन बार रोकेट लांच में असफल रहा तो दुनिया ने बहुत समझाया कि यह आपसे नहीं हो पाएगा लेकिन मुझे विश्वास था कि एक दिन में इसे करके दिखाऊंगा और उसी विश्वास के साथ मैंने सफल परीक्षन किया इसलिए हर व्यक्ति को अपने कारिया और अपने आप पर विश्वास रखना चाहिए क्योंकि आपका विश्वास एक प्रकाश की किरण के समान होता है और वही किरण आपको सफलता का रास्ता दिखाती हैं इसमें नाइन्थ रूल है Learn on your own यानि अपने दम पर सीखो यहां पर Elon Musk कहते हैं कि आपको अपने दम पर सीखना चाहिए और आप अपने दम पर हर काम सीख सकते हैं यही कारण है कि Elon Musk घर बैठे बैठे ही rocket science सीख गए और rocket का सफल परीक्षन भी किया है इसलिए आपको हर कारिया अपने आप सीखना चा Elon Musk कहते हैं कि जो भी आपको लोगों के द्वारा feedback मिलता है उसका filter कीजिए अर्थात काम के feedback निकाले और उसे apply कीजिए यही जो rules है जिसको अपनाते हुए Elon Musk ने इतनी उंचाई हासिल की है दोस्तों अगर आप यह 10 rules आप अपनी जीवन में लाते हो तो निश्चित ही आपक कीजिए धन्यवाद